उनका ये मानना है बत मैं गहना चाऊंगी कि भाई अगर तुमारा कश्मीर ए तो कश्मीरीज को भी अपना मानो कुछ काट दिया आप जितने भी यातरी है वो सारे वापस चरे जाओ कश्मीर में कुछ होने वाला है जब 3700 लगने वालीटी तो इन्होंने बोल कि सारे जो यात्री है वो बापस चले जाओ कश्मीर में कुछ ऐसा हालत होने वाले हैं कि आपको प्रॉब्लम ना हो तो महाँ पर भेज दिया अरे मुझे तो यह एक इनका इतना बड़ा मजाक में बोलूँगी इन्होंने सारा लाइट इंटरनेट सब कुछ महां से काट दिया और जब 377 हटा दी गई उसके आगे कश्मीर इसको सांथ बना दे रहे हैं तो सुनेगा कौन तुमारी कौन सुन रहे तुमारी जो बोल रहे अब तक वह करें और मुफ्ती के साथ सरकार बना सकते हो फिर उसके बाद जैसी 377-321 मैं बंद देते हैं ठीक है तो जब तो नहीं पता था कि वह कैसे लोग है जब भी तो तुम्हें पता था कि वह कैसे लोग है पर रही उनके साथ क्योंकि सीट का लाला चैना आ वहां पे कि अपनी सरकार चाहिए तो महां पे सीट का लालत सरकार बना लिए पर जब यह लगा कि नहीं वह तो यह पूरा पूरा अपना अपना अब दो तो सब को जेल में डाल दिया और जो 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 एक करे करे महीं किस तरह के हालात हो दिक़्े कि मैं शची बताओं तो खेर जैसे इंटरनेट वे वस्ता महां से सब कुछ काटी रखा है तो हमें इतना जादा तो मालूम नहीं होता बड़ अगर अपना परसनल एक्सपीरिंस पर तो कुछ कश्मीरी मेरे दोस्त हैं जो यहां पर पढ़ रहे हैं तो उनसे कभी भी मैं पूस्ती हूं तो वो यहां पर जो लोग रुख गए हैं महां पर उनके को रिलेटिव हो कि वो है भी जिन्दा नहीं है उसका भी कुछ पता नहीं है तो मेरा अगर प्रसनल एक्सपीरिंस आपको बताऊं तो यह है कि महां पर जो यहां वालों की बहुत बुरी हालात हैं जो कश्मीरी जहां पर ह है तो मेरे खाल से अब क्या हालत होंगे यह आगे वाले आने वाले टाइमों में देखने को मिलेगा अभी कुछ समय पहले और अभी वी एक मुहिम चली थी वर्ट सब्सक्राइब के अब तो हम कश्मीरी लड़कियों से साधी करेंगे अब तो कश्मीरी लड़कियों के लगता है कि बहुत ही जाहिल लोग हैं जो ऐसा सोचते हैं और ऐसे पोस्ट जालते हैं तो पोस्ट में जब डले वे थे तो मैं पोस्ट में पढ़ रही थी तो कुछ लोग नहीं लिखा हुआ था कि भाई आप कश्मीरी लड़कियां ले तो लेंगे पर अपनी लड़किया तुम बात करो तो कुछ भी बात नहीं है तो मुझे लगता है कि बहुत ही गटी है mentality के बहुत ही जाहिल लोग हैं जो इस तरह की बाते कर रहे हैं किसी की बहन पर किसी की बेटी पर और in fact मेरे पास खुद के पास मेरे पास एक message आया था और इनी की party का था कुछ कहंगे नहीं इनी की party का था इनी का support करता है आप खुदी समझ जाएए तो उसने मुझसे बोला था लिखना नहीं आता था डंग से कश्मीरी इसको वह कस्मीरी लड़कियों से अब तो हो जाएगी ना कश्मीरी लड़कियों से साधी शाधी भी नहीं लिखा उसने साधी लिखा मतलब लिखना नहीं आ रहा है अब कश्मीरी लड़कियों से शाधी करनी है इंको मतलब मिल्कुल जाहिल सोचवारे जो लड़के होते हैं जाहिल जाहिल लोगों एक तरी पर देखते हैं कि वहाँ मिर्बवीशप जमीन 90 ली नहीं रह सकते तो कश्मीर को इस ली टारगेट किया गया क्श्मीर में मुसल्मान रहते हैं तो इनका युद्ध में लिए इन्होंने लगा था के लिए लिए मुल्ला भागो पाकिस्तान इनका एक नारा राय शुरू से बीजेपी वालों का तो अभी इनका यहीं चल रहा है कि जितने मुसल्मान हैं उनको भार निकालों मॉबलिंचिंग हो कि रही है मॉबलिंचिंग चुट्कियों का केल है रोकना पर इंका मेन जो मेन जो राजनीती इसी पर चल रही है हिंदू और मुसल्मान को किस तरह से आलक करना है हिंदू-्मुस्लिन किस तरह करना है और जेकिए अभी शाद आपने सुना होगा कि यहाँ पर हुआ था दिली 6 में दिली छे में जो हुआ था कि दिली छे के बारे में बहुत अच्छे से जानती हैं ठीक है दिली छे के बारे में बहुत अच्छे से जानती कि आना जाना मेरा रहा है महा पे और महा तो ऐसा कुछ हो ही नहीं सकता महा जितने हिंदू हैं तो उतने ही मुसल्मान हैं और इतना भा लगी हुई है अभी तब तो जबकि ऐसा कुछ था नहीं बिल्कुट जूटी का वरती कुछ था नहीं बड़ पता नहीं पूंदू होते पता नहीं वाले होते हैं इस तरह से फैला के महाँ पर हिंदू-मुसल्मान कर दिया तो इनका जो राजनिती चल रहे हो हिंदू-मुसल कर सकते तो महां का कुछ नहीं दिखता इंको पर कश्मीर इसलिए दिख रहा है क्योंकि कश्मीर में मुसलिम से रहते हैं इनको लगता है मुसलिम से बहुत जबाएं को गुसा आता है पता नहीं क्या कर सकते क्या नहीं कर सकते तो मतलब क्या ही बोलू मैं मतलब इंसान तो ना धॉनों हम इंसान हैं एक तरह के इंसान है तो क्यों इतनी चिड़ाइं मुस्लिम से मुझे बहुत बात मैंने में मैंने भी अब भ्याइब लोगों का कमेंट तो कुछ लोगों का था के जिन लोगों की कश्मीरी सेव खरीदने की उपात रहे हैं इसे कैसे करें तो इसके वारे में क्या लड़ता है बिल्कुल सच बात है देखिए एक बात बोलू मैं जो यह बक्त जो है ना जो कट्टर वक्त है वह यह बात कहेंगे आप कट्टर वक्त और यह पूछों कि पागसर पयव बुलाइवे लोग होते हैं पढ़ पांसर पर बुलाइवे पूरे दिन कि लोगों के दिमाग में ये गलत फैमी उठे कि हाया कश्मीर में हम जमीन करी सकते हैं ये वो है पर मेरे कहाँ से बहुत तुच्छी हरकते होती है और ये सब जो इनका आईटी सेल है वही करता है कोई नॉमल लोग नहीं करते हैं बक्तों की परिवाशा किस तरह किये जा सकती है बक्तों की परिवाशा इस तरह से करी जा सकती है कि मोधी उनके सर पर डंडा मार भी देगा न तब भी वह बोलेंगे अरे साहब हम तो आपके हैं हम तो कुछ भी हो हमारे हमें मोधी गला काट भी देना हमारा तब भी हम मोधी म और उनका पूरा खान्नान खरीव खतम कर दे उनका एक ही नाम होता है उनका एक ही सब कुछ उनका एक ही टारगेट लोता है वह सिफ मोदी और मोदी से बीजेपी चल रही है मेरी जाल से तो सीॐ नौल्ग कुछ जाल northwest आजकंव दॉप पर जिस तरह से बढर देना क ner तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं तो आर कर देंज सी को का देद नाम के जो रही है और पीछे चुटब गई है तो मुझे लगते कि जिस तरह के हालात है उस तरह आरेस इसको कहलो बीजेपी क्यों कहलो एक ही थाली के चट्टे वट्टे हैं के सारे के सारे तो बुरा तो ही करी रहे और आगे कितना बुरा करेंगे वो देखने वाला होगा